Hello my lovelies, welcome back to my channel. और आज के वीडियो में मैं आप लोगों के लिए ये karwa chauth लुक क्रिएट करने वाली हूँ। मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। बहुत मेहनत से ये वीडियो आप लोगों के लिए और बहुत प्यार से आप लोगों के लिए बनाया है। तो चलिए वीडियो को मैं शुरू करती हूँ। मैंने सी टी एम कर लिया है, आ, मगर मॉइस्चराइजेशन अलग से भी ज़रूरी है। उसके लिए मैं ले रही हूँ ये NyBae का skinfident shining as sitcom star वाला सीरम। इसकी खुशबू भी मुझे बेहद पसंद है। अलग से मॉइस्चराइजेशन इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आप लोग सारा दिन भूखे प्यासे रहोगे तो स्किन जो है वो डिहाइड्रेटेड हो जाता है। तो हाइड्रेशन के लिए अलग थोड़ा ज़्यादा मॉइस्चराइज़ कर लेना ज़्यादा अच्छा रहता है। इससे आपका मेकअप जो है लंबे समय तक टिका रहेगा। आंखों के नीचे भी मैं अच्छे से इसको स्प्रेड करूँगी। अब मैं ये ले रही हूँ 24 के मार्स का गोल्ड प्राइमर। ये आपने मुझे अक्सर यूज़ करते हुए देखा है। बहुत अच्छा प्राइमर है ये, ऑयल फ्री है और इसमें Golden शिमर पार्टिकल्स भी हैं, तो स्किन को हाइड्रेशन भी चाहिए। मेरा <laughs> हेयर बैंड कैसा लग रहा है, नया लिया मैंने ये मीशो से, और नहीं मीशो से नहीं, सॉरी मिनीसो से। और बस मैंने अच्छे से लगा लिया है, मेरा स्किन बहुत बढ़िया फील कर रहा है। सो uh, अब मेरे को थोड़ा सा एक्स्ट्रा ग्लो और चाहिए, तो उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ Swiss Beauty का ये रियल मेकअप बेस। ये मेरा Golden टिंट में है, ये तीन शेड्स में आते हैं, मेरा वाला Golden है। ये एक हाईलाइटिंग प्राइमर है, तो ऑयली स्किन वालों के लिए तो नहीं है, ड्राई स्किन वालों के लिए परफेक्ट है, बट ऑयली स्किन वालों के लिए विंटर सीज़न में बहुत अच्छे से चल जाता है। तो मेरे स्किन पे तो बढ़िया से चल गया, मेरी सुपर ऑयली स्किन है। एंड uh, देख सकते हो आप कितना प्यारा सा ग्लो आ रहा है। एक लिप्स को भी मॉइस्चराइज़ कर लूँगी, उसके लिए यूज़ कर रही हूँ मैं NyBae का लिप बाम। यस, अब मैं ले रही हूँ Swiss Beauty का ये ब्राउ पाउडर। ये टू इन वन प्रोडक्ट है, एक तरफ Gel liner भी है और एक तरफ ब्राउ पाउडर भी है। मैं फ़र्स्ट टाइम ब्राउ अपने फिल कर रही हूँ पाउडर से। आप लोगों को पता ही है मैंने आज तक अपने videos में कभी भी शेयर नहीं किया और मेरा अच्छा एक्सपीरियंस रहा, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा। आप देख सकते हैं बहुत बढ़िया से आईब्रो को फिल कर दिया इसने। और इसी तरह मैं दूसरा आईब्रो भी फिल कर लूँगी। अब शुरू करती हूँ मैं आई मेकअप। कंसीलर की जगह मैं यहाँ येलो करेक्टर यूज़ कर रही हूँ। आजकल मुझे बहुत पसंद आ रहा है। हालांकि हम कंसीलर लगाते हैं या प्राइमर लगाते हैं, आई प्राइमर, बट पिछले कुछ टाइम से मैं ये येलो करेक्टर लगा रही हूँ, तो मेरा अंडर आइज़ और आईलिड एरिया काफ़ी ब्राइट लग रहा है। तो इसी से मैं अपने आईब्रोज़ को भी क्लीन कर रही हूँ।
और एक कंसीलर ब्रश की मदद से मैं अच्छे से प्रोडक्ट को ब्लेंड कर लूँगी ताकि आ, मैं जो भी आई शेडो लगाऊं वो बढ़िया से पॉपअप हो कर के आए और कलर्स उसमें बहुत अच्छे से विजिबल हो। और कुछ इस तरह से इधर वाले आँखों पर भी मैं कर लूँगी। और आज के पैलेट के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ Huda Beauty का RoseGold Palette. और ये मैंने लिया है Wet n Wild mega glow contouring palette. मेरा शेड है Caramel Toffee और इसका जो बनाना पाउडर है उसी से ही मैं अपने आईलिड्स को सेट कर लूँ।
पैलेट में से ये कलर ले रही हूँ मैन ईटर <laughs> और एक पेंसिल ब्रश की मदद से मैं अपने ट्रांजिशन को बिल्ड करूँगी कुछ इस तरह से। आप देख सकते हैं मैं कलर डिपॉजिट कर रही हूँ, ब्लेंड नहीं कर रही, और इसको बाहरी तरफ मैं इसको लेकर के जा रही हूँ। किनारा बाहर से थोड़ा सा निकाल रही हूँ इसके एजेस। काफ़ी पिगमेंटेड है ये पैलेट। और बस कुछ इसी तरह से मैं अपना ट्रांजिशन कलर बिल्ड करूँगी। और अब एक स्मॉल ब्लेंडिंग ब्रश की मदद से मैं इसके एजेस को ब्लेंड कर रही हूँ ताकि कोई शार्प एजेस ना दिखे, हार्श एजेस ना दिखे, सॉरी। ये एक डॉल फेस है कलर का नाम। इसको लेकर के एक छोटे पेंसिल ब्रश की मदद से मैं अपने क्रीज़ को डिफ़ाइन कर रही हूँ। हुडेड आइज़ है गाइस मेरी, तो मुझे आई शेडो लगाने के लिए बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है। मेरे लिए इतना इजी नहीं है I look create करना। मुझे अपना क्रीज़ लाइन ही नहीं दिखता है, समझ आता है, तो वो थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता है। तो बस उसी को बिल्ड कर रही हूँ। करके मैंने एक बारी ब्लेंडिंग ब्रश चला लिया है। अब Swiss Beauty का कंसीलर लिया है मैंने और उसकी मदद से मैं आज कट क्रीज़ बना रही हूँ। और पहली बार मैं फुल कट क्रीज़ बना रही हूँ गाइस। और ये कट क्रीज़ भी कोई ऐसा वैसा कट क्रीज़ नहीं, कट क्रीज़ ग्लिटर वाला कट क्रीज़ है, क्लट कह रही थी <laughs> ग्लिटर वाला कट क्रीज़ है। आप देख सकते हो कुछ इस तरह से मैंने अपने क्रीज़ को कट किया है। और अब इसमें से मैं ये शेड लूँगी वापस से मैन ईटर, और एक फ्लैट शेडिंग ब्रश की मदद से मैं लिड के ऊपर कलर को प्लेस करूँगी। सिर्फ प्लेस करूँगी, कहीं कुछ ब्लेंड नहीं करूँगी। मैं सिर्फ लिड के ऊपर कलर को मैं प्लेस कर रही हूँ कुछ इस तरह से। उसी पैलेट से पिक कर रही हूँ ये ब्लैक कलर, इसका नाम है ब्लैक ट्रफल। और इससे मैं सिर्फ अपने आउटर कॉर्नर को
थोड़ा सा कलर दे रही हूँ। आज के इस पूरे आई लुक में मैं कोई और पैलेट यूज़ नहीं करूँगी, सिर्फ एक ही पैलेट का यूज़ करूँगी। आप देखो मैं कुछ इस तरह से आउटर कॉर्नर को डिफ़ाइन कर रही हूँ। अब स्विस ब्यूटी वाला मैंने दोबारा से वो इसमें से जो Gel liner है वो लिया है मैंने, और एक पेंसिल ब्रश की मदद से मैं सिर्फ आउटर कॉर्नर को डिफ़ाइन कर रही हूँ, एक शेप दे रही हूँ वी सा, और एक पतला सा विंग भी बना रही हूँ ताकि मुझे एक प्रॉपर शेप मिल जाए। और थोड़े से आउटर एजेस में फिल करूँगी एंड वापस से ब्लैक ट्रफल वाला कलर लेकर के, ब्लैक वाला कलर लेकर के मैं उसका बेस कलर दे रही हूँ, बेस के ऊपर कलर लगा रही हूँ कुछ इस तरह से। अब दोबारा से मैन ईटर वाला शेड लूँगी मैं और उसको ब्लैक के साथ मर्ज कर दूँगी ताकि कोई हार्श एजेस ना दिखे और सारा लुक जो है ब्लेंडेड सा लगे। लिड के ऊपर प्लेस कर रही हूँ मैं कुछ इस तरह से, और ब्लैक और उसके साथ मैं इसको मर्ज कर रही हूँ। अब Gel liner की मदद से मैं अपना आईलाइनर ड्रॉ कर लूँगी। बहुत पतली लाइन लगा रही हूँ मैं, बिल्कुल लैशेस के साथ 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 साथ, और बस आज के आईलाइनर के लिए मैं इसी Gel आईलाइनर को ही यूज़ करूँगी। और यस, अब चलते हैं फेस के ऊपर। आई लुक अभी भी इनकम्प्लीट है, उसको बाद में पूरा करूँगी। मैं यहाँ ले रही हूँ Purplle Caffeine comrade foundation, मेरा शेड नंबर टू है इसमें, और <clears throat> इसको मैं लगा लूँगी डॉट डॉट करके पूरे फेस पे, और एक ब्लेंडिंग ब्रश की मदद से मैं अच्छे से इसको ब्लेंड कर लूँगी कुछ इस तरह से। मुझे लाइट कवरेज foundation ही पसंद है गाइस, अगर आपको हाई कवरेज चाहिए तो आप इसके दो तीन कोट लगा सकते हो, बिल्डेबल है, बहुत हाई कवरेज तो नहीं देता बट हाँ आप इसको बिल्ड कर सकते हो, तो आप थोड़ा सा और हैवी लुक आपको मिल जाएगा। मुझे लाइट ही पसंद है तो मैं इसको लाइट ही रख रही हूँ। और मैं इसको अच्छे से अपने नेक एरिया में, ईयर लोब्स पे, हेयर लाइन के पास भी लगा लूँगी। अब मैंने स्विस ब्यूटी का ही कंसीलर लगाया है हाईलाइटिंग के लिए, वो क्लिप मुझसे डिलीट हो गया पता नहीं कैसे, तो बस मैं अब उसी को ही ब्लेंड कर रही हूँ
जहाँ यूजुअल जो भी पॉइंट्स हाईलाइट करती हूँ, under eyes, around the mouth और bridge of my nose, forehead. और Wet n Wild वाला सेम पैलेट लेकर के उसका जो बनाना पाउडर है उसी से मैं अंडर आइज़ को सेट कर रही हूँ। कॉम्पैक्ट का यूज़ नहीं करूँगी, ग्लोई मेकअप चाहिए, कॉम्पैक्ट वगैरह से केकी हो जाएगा, हैवी सा हो जाएगा फेस, तो मुझे लाइट रखना है। तो जहाँ जहाँ बेसिकली मैंने कंसीलर लगाया है वहीं वहीं मैं पाउडर लगा रही हूँ और उसी पाउडर को एक फ्लफ़ी ब्रश की मदद से पूरे फेस में मैं स्प्रेड कर रही हूँ। आप देख सकते हो मैंने अलग से पाउडर का यूज़ नहीं किया, जो मैंने डिपॉजिट किया था बस उसी को ही मैं स्प्रेड कर रही हूँ इवनली फेस और नेक पे। अब ये मैंने Wet n Wild का contour stick लिया है, शेड नंबर मुझे याद नहीं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, सारे प्रोडक्ट्स के लिंक ही मैं दे दूँगी, आप चेकआउट कर लीजिएगा डिटेल्स के लिए। और इसी से मैं ये क्रीम contour कर रही हूँ और एक इस तरह का एंगुलर ब्रश लेकर के मैं इसको ब्लेंड कर रही हूँ कुछ ऐसे। ऐसे फेस्टिवल्स वगैरह होते हैं ना गाइस, तो मेरे को बहुत अच्छा लगता है ऐसे तैयार होना ना, क्रीम contour करके उसके ऊपर फिर पाउडर contour. दूसरे videos में आपने देखा होगा मैं डायरेक्ट जनरली मैं पाउडर contour ही करती हूँ, बट ऐसे त्योहारों के लिए या इस तरह स्पेशल जब <laughs> मेकअप करना होता है क्रीम कॉन्टोरिंग बहुत अच्छा लगता है मुझे करना। आपको अगर नहीं पसंद है आप इसको स्किप कर सकते हो और सिर्फ contour पाउडर की मदद से भी आप contour कर सकते हो। और अब उसी सेम पैलेट से मैं इसका कॉन्टोरिंग वाला शेड पिक करके जहाँ मैंने contour करा है मैं वहीं पर इसको प्लेस कर रही हूँ। आपको पता है अगर आपने क्रीम contour करा है, लिक्विड contour यूज़ किया है तो उसके ऊपर पाउडर से सेट करना बहुत ज़रूरी है। तो बस अपने जॉ लाइन को, क्योंकि काफ़ी सारा डबल काफ़ी सारा डबल चिन है मुझे, तो उसको छुपाना भी ज़रूरी है। नोज़ कॉन्टोरिंग मैं फिंगर की मदद से ही कर रही हूँ, काफ़ी अच्छा कंट्रोल मिल जाता है मुझे। बाकी फोरहेड मेरा इतना ब्रॉड नहीं है, बट स्टिल हाँ थोड़ा बहुत मैं इसमें लगा रही हूँ। अब ब्लशर के लिए मैंने लिया है Blue Heaven का ये diamond blush, shade number sorry guys मुझे याद नहीं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। बहुत सॉफ्ट कलर है, क्योंकि मेरे आईज़ बोल्ड हैं तो मैंने अपना ब्लशर आज सॉफ्ट रखना ज़्यादा पसंद किया, आ, नहीं तो बहुत ज़्यादा लाउड लाउड हो जाता। लिपस्टिक भी मेरा मन था मैं सॉफ्ट ही रखूं, बट karwa chauth है तो रेड लिपस्टिक बनता है। अब मैंने यहाँ लिया है Swiss Beauty का ये ज़ीरो फोर नंबर है मेरा लिक्विड आईलाइनर स्मोकी स्टॉर्म, और एक इस तरह के पेंसिल ब्रश है, ये क्या ब्रश बोलते हैं इसको मुझे पता नहीं, बहुत प्रिसाइज एप्लीकेशन मिलता है इस ब्रश से। और बस इसी से वो जो क्रीज़ और लिड के बीच में जो स्पेस मेरा था ना, मैं उसके ऊपर से इस तरह विंग निकालते हुए मैं ये लिक्विड आई शेडो जो है वो मैं लगा रही हूँ। काफ़ी अच्छा है गाइस, बट हाँ थोड़ा सूखने में टाइम लगता है, तो मैं दो मिनट आंखें नीचे ही रखूँगी। अब ये फेसेस कनाडा का मैग्नेटिक आई काजल है, आप सबको पता है, तो बस इसी से अपना वाटर लाइन और टाइट लाइन भी मैं इसी से ही करूँगी। आज पता नहीं वॉइस ओवर में काफ़ी गड़बड़ी हो सकती है, तो प्लीज़ थोड़ा एक्सक्यूज़ कर दीजिएगा। अब पैलेट से ब्लैक कलर लेकर के मैं स्मोक आउट कर लूँगी लोअर लैश लाइन को, और उसके बाद मैन ईटर वाला जो शेड था ना रेड वाला, उसको भी लेकर के मैं उसके ऊपर से लगा करके मैं स्मोक आउट कर लूँगी। थोड़ा बाहर की तरफ ज़्यादा रखूँगी, अंदर की तरफ रेड वाला कलर कम, ताकि बढ़िया सा ब्लेंडेड लुक लगे। अब ये ट्वेंटी फोर के है शे, शे, शेड का नाम, शे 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 सॉरी सॉरी सॉरी, ये एक Golden आई शेडो है। बस इसी से मैं अपने इनर कॉर्नर को हाईलाइट कर रही हूँ कुछ इस तरह से। जैसा कि मैंने बताया था कि आज वॉइस ओवर में बहुत गड़बड़ी होने वाली है, बहुत हो रही है guys, I am so sorry, please excuse me. बहुत जल्दी मैं एडिट कर रही हूँ ताकि आप लोगों के लिए वीडियो डाल सकूँ। आई लैश कर्लर की मदद से मैंने लैशेज़ को कर्ल कर लिया। ऑफ कैमरा मैंने अपने फेक लैशेज़ वेयर कर लिए। मुझे ज़रा भी पसंद नहीं है फेक लैशेज़ वेयर करना, बहुत आर्टिफिशियल सा लुक लगता है। एनीवेज, हाइपर कर्ल मस्कारा लगा लिया है मेबलिन का मास्टर क्रोम Molten Gold, और it's glow time. Molten gold shade है और उसी से मैं Highlighter लगा रही हूँ अपना। आप लोगों को पता ही है कि मुझे Highlighter लगाना बहुत पसंद है। सो यूजुअल पॉइंट्स जहाँ जहाँ मैं हाईलाइट करती हूँ वहाँ वहाँ मैं लगा रही हूँ अपने चीक बोन पर, फोरहेड पर, cupid bow, chin area, bridge of my nose और ब्राउ बोन को भी मैं कुछ इस तरह से हाईलाइट कर लूँगी। यस, मुझे तो बहुत पसंद आया।
Color queen का ये टू इन वन लिपस्टिक है, मेरा शेड इसमें ज़ीरो फोर है। इसका जो बुलेट वाला है मैं उसी को आज लगा रही हूँ। सॉफ्ट लिप्स रखना चाह रही थी but then Karwa Chauth is incomplete without a red lipstick, तो वो तो बनता ही है। एंड येस, और आप karwa chauth के लिए तैयार हो रहे हैं तो मांग में सिंदूर ज़रूर लगा लीजिएगा। मैंने माथे पे लिपस्टिक से सिंदूर का इफ़ेक्ट दिया है और मैंने बहुत मिनिमल ज्वेलरी रखी है, मुझे पसंद नहीं है सेट वगैरह पहनना, बट हाँ आप karwa chauth के लिए तैयार हो रहे हो तो आप सेट ज़रूर पहन लेना। और ये मैंने छोटा सा एक बन बना लिया है, दो तो बाल है मेरे सर पे और एक छोटा सा गजरा, और बस ये मिनिमल ज्वेलरी के साथ मैं तैयार हो गई। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर, चैनल को Subscribe ज़रूर कर दीजिए।
बहुत मेहनत से आप सबके लिए वीडियो बनाया है गाइस, जल्दी जल्दी तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए keep loving, keep supporting and keep watching my videos. Bye bye and happy Karwa Chauth.